अमेरिका ने गजा में लड़ाई को लेकर दुनिया के सामने इसराइल को एक बार फिर नसीहत दी है। अमेरिका ने कहा है कि गजा के रफा में जमीनी लड़ाई इसराइल की घलती होगी और इससे निर्दोशों की जाने जाएंगी। हुआ यह है कि इसराइल हमा स्यूद शुरू होने के बाद जैसे जैसे गजा के बाकी हिस्से तभा होते गए वैसे वैसे गजा के आम लोग रफा की तरब भागने लगे। अब खुद अमेरिका का मानना है कि इन लोगों के पास रफा के अलावा गजा में कोई सुरक्षित जगह नहीं है। चलिए विस्तार से बताते हैं कि अमेरिका ने आखिर इस्राइल से क्या-क्या कहा है। तरसल अमेरिका के रश्टिय सुरक्षा सलाहकार जैक सुल्वन ने बताया है कि इस्रैल के प्रधान मंदरी बेंजाबिन नितन याहू और अमेरिकी रश्टपती जो बाइडन के बीच फॉन पर बात हुई है। गज़ा के दूसरे प्रमुक शहरों को बड़े पैमाने पर तबहा कर दिया गया है। सुल्वन ने कहा कि इस्रैल ने अमेरिका या दुनिया को ये योजना नहीं बताई है कि वो कैसे और कहा उन नागरिकों को सुरक्षित पहुँचाएगा। सुल्वन ने कहा कि रफा मिस्तर से गज़ा में मानिवे साहता पहुचाने का प्रमुक प्रवेश बिंदू है और अगर रफा में सैन अभ्यान चला तो ये बिंदू बंद हो जाएगा। अमरिका ने कहा है कि हमास को रफा या कहीं और पना ना दी जाए लेकिन वहां एक बड़ा जमीन अभ्यान चलाना गलती होगी। इससे बहुत सी निर्दोष जाने जाएंगी पहले से ही गंभीर मानुविय संकट और बढ़ेगा। गजा में अराजकता बढ़ेगी और इस्राइल अंदर राश्ट्रिय रूप से और अलग थलग होगा। सुल्विन ने बढ़ाया कि बाइडन और नितन याहू ने गजा में हमास और अन आतंकियों द्वारा बंदग बनाए गए लोगों की रिहाई के बदले में कई हफतों के लिए संगर्ष विराम को लेकर चल रही बादचीत पर भी चर्चा की। बाइडन ने इस्राइल की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए अपनी अटूत प्रतेबदता दोहराई और कहा कि इस्राइल को हमास पर हमले करने का अधिकार है जिसने यहूदी लोगों पर भयानक हमला किया था। के बीच बहुत से लोग बेगर हो गए है इन लोगों के सामने खाने का बड़ा संगट भी खड़ा हो गया है ऐसे में अगर जल्दी से हालात में सुधार नहीं हुआ तो गजा में आम लोगों से जोड़ा संकट और बढ़ सकता है।